नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Teacher's Way में। दोस्तों पॉलिटी की क्लास जो आपकी शाम को सात बजे चलती है, देखो ये क्लास मैं रिकॉर्ड करके जा, जा रहा हूँ, ठीक है, रिकॉर्ड करके जा रहा हूँ, आप देख लेना। रिकॉर्ड देखो इंपॉर्टेंट है, ऐसा नहीं इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मुझे कहीं जाना था, मुझे कहीं निकलना था, इस चक्कर में मैं पहले से रिकॉर्ड करके जा रहा हूँ। बहुत सारी प्रॉब्लम्स भी हो रही, कल भी क्लास नहीं चल पाई इंटरनेट की वजह से, आज लाइट फ्लिकरिंग कर रही थी। और खैर चलिए आइए बात करते हैं, हम शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा, स्किप मत करिएगा। और आप सभी लोग जो लोग लाइव क्लास में जुड़ गए हैं वो क्लास को लाइक भी कर देना बाबू, ठीक है। और एक बात और मैं बोलना चाहता हूँ कि पेड क्लास के लिए वेट मत करो, जितना जल्दी आप ज्वाइन करोगे उतना ज़्यादा बेनिफिट रहेगा, उतना जल्दी आप सिलेबस को कवर कर पाओगे, उतना जल्दी आप सीख पाओगे और भी चीज़ें कर पाओगे, ठीक है। तो पॉलिटी की बात करें, अब देखो यहाँ पे लास्ट ही चल रहा है, निति आयोग कुछ प्रमुख आयोग है वो इंपॉर्टेंट है आपके लिए, उनके बारे में करेंगे। राजभाषा के बारे में बात करें तो हिंदी में भी मैंने पढ़ा दिया था, हालांकि एक क्लास में मैं डिस्कस कर दूंगा। और बाकी मंडे को जो सबसे इंपॉर्टेंट है प्रमुख संविधान संशोधन, ये हम करने वाले हैं, ठीक है। संविधान संशोधन को किसी भी तरीके से हम लाइव डिजिटल बोर्ड पे करेंगे, ठीक है। और आइए शुरू करते हैं। खैर सबसे पहले हेडिंग डाल लीजिएगा, प्रमुख आयोग एवं परिषदें। तो आयोग की बात करें, आयोग में सबसे पहले हम पढ़ेंगे निति आयोग। निति आयोग क्या होता है इसके बारे में हम चर्चा करेंगे, ठीक है। निति आयोग की बात करें, आपका इंग्लिश में नाम होता है NITI। अगर जो मैं बात करूं 2014 की, 2014 से पहले की, तो 2014 से पहले क्या बीजेपी सरकार थी? नहीं, बीजेपी सरकार नहीं थी। तो 2014 से पहले अगर जो आप जाओगे तो निति आयोग का कोई नामो निशान नहीं था। कहोगे सर जी तो 2014 से पहले निति आयोग नहीं था तो क्या था? कोई आयोग नहीं था? था। 2014 से पहले इस निति आयोग को बोलते थे योजना आयोग। हम जब आपको इकोनॉमिक्स पढ़ाएंगे तो उसमें योजना आयोग के बारे में बात करेंगे। हालांकि योजना आयोग था, योजना आयोग के ही आयोग को ही बदलकर क्या कर दिया गया, निति आयोग कर दिया गया, ठीक है। इसका काम क्या होता है? प्लानिंग करना। किसकी प्लानिंग करना? देश में कामकाज की प्लानिंग करना, किस प्रकार से देश को डेवलपमेंट कर सकते हैं इसकी प्लानिंग करना निति आयोग का काम होता है। आइए मैं इसको थोड़ा सा मिटा, मिटाता हूँ। निति आयोग से क्या क्या क्वेश्चन बन सकते हैं? निति आयोग से क्वेश्चन बन सकता है कि निति आयोग का पूरा नाम क्या है, पहला क्वेश्चन बन सकता है कि निति आयोग का फुल फॉर्म क्या है, निति आयोग की फॉर्म यानी कि स्थापना कब हुई थी, निति आयोग को और किस नाम से जानते हैं, निति आयोग का हेडक्वार्टर कहाँ पे है, निति आयोग के सीईओ कौन है, निति आयोग के चेयरमैन या चेयरपर्सन कौन है और निति आयोग के उपाध्यक्ष कौन है। ये सारे क्वेश्चन बन सकते हैं, ठीक है। तो आइए हम बात कर लेते हैं सबसे पहले इसका ना, इस, इसका फॉर्मेशन कब किया गया था। ये ये मत याद करिएगा, आप याद रखिएगा। वैसे 15 अगस्त 2014 को योजना आयोग की जगह पर निति आयोग अस्तित्व पे आया था, लेकिन आप फॉर्मेशन याद रखिएगा, इसका फॉर्मेशन कब हुआ था, तो फॉर्म्ड, इसको भी लिख लीजिएगा कि फॉर्म्ड कब हुआ था, ये 1 जनवरी 2015 को, 1 जनवरी 2015 को इसकी स्थापना हो गई थी, ठीक है। 1 जनवरी 2015 से इसकी स्थापना। वैसे ये भी मिटाना सही नहीं है, ये भी लिख लेना।
ठीक है, ये भी लिख लेना कि 15 अगस्त 2014 को योजना आयोग की जगह पर निति आयोग अस्तित्व में आया था। ठीक है, मैंने आपको बता देता हूं फिर से कि इसका काम क्या होता है, प्लानिंग करना। किसकी प्लानिंग करना? देश के डेवलपमेंट के, देश के काम की प्लानिंग करना, किस प्रकार से चीजें होंगी। तो एक जन एक तरीके से ये थिंक टैंक, योजना आयोग थिंक टैंक की तरह काम नहीं करता था भाई, किस प्रकार से और आगे सोच सकते हैं। लेकिन ये की बात करें निति आयोग, ये आगे का सोच के भी काम करता है। ठीक है, तो 1 जनवरी 2015 को फॉर्म हुआ था और 15 अगस्त 2014 को योजना आयोग की जगह पर निति आयोग अस्तित्व में आया था। निति आयोग की बात करें, एनआईटीआई, ये भी पूरा नाम आपको याद रखना है। एनआईटीआई का मतलब होगा national institute for transforming India. पूरा नाम क्या होगा? National institute for transforming India, इसका पूरा नाम होगा। देखो मैं रुकूंगा नहीं, आप लिखते रहो बाबू, आप लिखते रहो। और मैंने क्लास को लाइक करने को आपको नहीं बोला, मैं ज्यादा बातचीत नहीं करूंगा, तो प्लीज मैं आपसे चाहूंगा कि क्लास को लाइक जरूर कर देना। ठीक है, लिखते रहो, नोट्स में इंपॉर्टेंट है। तो निति आयोग फॉर्म कब हुआ था? 1 जनवरी 2015 को। पूरा नाम national institute for transforming India. एक तरीके से देश में जो भी कामकाज होंगे उनकी प्लानिंग करना, फ्यूचर की प्लानिंग करना। ठीक है, निति आयोग की बात करें, पदेन अध्यक्ष जो भारत के प्रधानमंत्री होते वो होते हैं। यह सरकार के लिए एक थिंक टैंक का कार्य करता है। एक क्वेश्चन और आता है भाई कि निति आयोग को और किस नाम से जानते हैं, तो इसको याद लिख लिख सकते हो, think tank of India, think tank of India, think tank of India किसको बोलते हैं? निति आयोग को। ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में आ सकता है कि निति आयोग को अन्य किस नाम से जानते हैं, तो थिंक टैंक ऑफ इंडिया इसको इस नाम से भी जानते हैं। तो कौन भारत सरकार के लिए एक थिंक टैंक का काम करता है? निति आयोग। तो पहला क्वेश्चन बनेगा, निति आयोग की स्थापना कब हुई थी, फॉर्म कब किया गया था? 1 जनवरी 2015 को। निति आयोग का नीति का पूरा नाम क्या होगा? National institute for transforming India. कौन भारत सरकार के लिए थिंक टैंक का काम करता है? तो आपका निति आयोग। और निति आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? भारत के प्रधानमंत्री। तो क्वेश्चन ये भी आ सकता है वर्तमान में निति आयोग के अध्यक्ष कौन है, तो हो सकता है उसमें आपका प्रधानमंत्री का नरेंद्र मोदी का नाम दो। तो निति आयोग के जो अध्यक्ष होते हैं, जो मेन होते हैं, हेड होते हैं, वो प्रधानमंत्री होते हैं। या चेयरमैन पूछेगा तो भी पीएम ऑफ इंडिया, चेयरपर्सन कौन है तो भी पीएम ऑफ इंडिया। ठीक है, इसके दो चीजें जो या, याद करनी होती है वो सीईओ कौन है वर्तमान में और सीईओ के बाद उपाध्यक्ष, ये दोनों आपको याद करनी पड़ेंगी। अभी मैं लिखवा रहा हूं, अभी मत लिखिएगा, ठीक है। यहाँ पे चलिए आइए बात करें, यह केंद्र व राज्य सरकारों को केंद्र व राज्य सरकारों को राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों पर सलाह देता कौन? निति आयोग। केंद्र और राज्य, केंद्र और राज्य दोनों सरकारों को राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों पर सलाह देने का काम कौन करता है? निति आयोग, ठीक है। 15 अगस्त 2014 को योजना आयोग समाप्त हुआ था और 15 अगस्त 2014 को योजना आयोग की जगह पर निति आयोग आया था, ठीक है। तो 15 आयोग की जगह को आया था और पूरी तरीके से लागू कब कर दिया गया, फॉर्म कब कर दिया गया? 1 जनवरी 2015 को, प्रधानमंत्री मोदी के आने के बाद, ठीक है।
अब क्वेश्चन की बात करें, योजना आयोग आया तो योजना आयोग की बात करें, जब योजना आयोग आया था उस टाइम उसके उपाध्यक्ष कौन थे? योजना आयोग जो था ना उसमें भी प्रधानमंत्री ही चेयरपर्सन अध्यक्ष होता था, इसमें भी उपाध्यक्ष कौन थे? गुलजारी लाल नंदा, ठीक है। और योजना आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? अध्यक्ष का मतलब हो जाएगा प्रधानमंत्री होंगे, तो प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू थे, तो प्रथम अध्यक्ष भी हो जाएंगे, ठीक है। तो इतना लिख लो, हम आगे और चीजें लिखवा देते हैं इससे रिलेटेड, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन मैं बात करता हूं, तब तक आपसे आप लिखते रहो। पहला क्वेश्चन बनेगा, निति आयोग की स्थापना कब हुई? तो 1 जनवरी 2015 को। निति आयोग का पूरा नाम क्या होगा? नीति का national institute for transforming India. निति आयोग का प्रधान अध्यक्ष कौन होता है? भारत के प्रधानमंत्री होते हैं। कौन भारत सरकार के लिए थिंक टैंक का काम करता है? तो निति आयोग। केंद्र और राज्य सरकारों को राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय मुद्दे पर सलाह देने का काम करता है निति आयोग। इसके अलावा याद, याद रख सकते हो कि योजना आयोग के प्रथम उपाध्यक्ष कौन थे? गुलजारी लाल नंदा। पहले अध्यक्ष भारत के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू, ठीक है। तो ये सारी चीजें आपको लिखना है। I hope आप लिख चुके होंगे। स्क्रीनशॉट ले लेना, स्क्रीनशॉट ले लेना, हम आगे चलते हैं, ठीक है। हम आगे चलते हैं यहाँ पे। अब यहाँ पे देखो वर्तमान में निति आयोग के उपाध्यक्ष कौन है। अब इसको सही कर लो, जब भी आप क्लास देखना इस प्रकार के क्वेश्चंस को वर्तमान में कौन है इसको आप मिला जरूर लेना। जैसे यहाँ पर बात करें वर्तमान में निति आयोग के उपाध्यक्ष कौन है, तो ये गलत है, इसका नाम होगा, यहाँ पे आप सही कर लो, कौन है? सुमन बेरी, सुमन बेरी। तो इसीलिए मैं बोलता हूं कि पीडीएफ की बजाय आप क्लास से नोट्स बनाओ। निति आयोग के प्रथम उपाध्यक्ष अरविंद पनगड़िया थे और वर्तमान में कौन उपाध्यक्ष है? सुमन बेरी। और यहाँ पे एक और लिखना है, निति आयोग के सीईओ कौन है? निति आयोग के सीईओ वर्तमान, निति आयोग के वर्तमान सीईओ कौन है? कौन है? तो ये भी लिख लो, कौन है भाई सीईओ? परमेश्वरन अय्यर। परमेश्वरन, ये करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है, माफ, ठीक है, अय्यर, परमेश्वरन अय्यर। तो लिख लो भाई, वर्तमान में निति आयोग के उपाध्यक्ष है सुमन बेरी, ठीक है। निति आयोग के प्रथम उपाध्यक्ष अरविंद पनगड़िया थे और निति आयोग के सीईओ कौन है? परमेश्वरन अय्यर, परमेश्वरन अय्यर, ठीक है। तो जो लोग लिख लेंगे वो लोग हेडिंग डाल लीजिएंगे राष्ट्रीय विकास परिषद, राष्ट्रीय विकास परिषद। जो लोग लिख लेंगे वो हेडिंग डालेंगे राष्ट्रीय विकास परिषद। चलिए, राष्ट्रीय विकास परिषद, चलिए ठीक है, सुमन बेरी, सुमन बेरी, ठीक है, परमेश्वरन अय्यर। जो लोग हेडिंग लिख चुके होंगे वो हेडिंग डालो राष्ट्रीय विकास परिषद, ठीक है। नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल बोलते हैं, national development, national development council, चलो नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल। इसका गठन 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को हुआ था। पहला लाइन लिख सकते हो, इसका गठन नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल का गठन 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को हुआ था। इसका काम क्या होता है?
अगर जो मैं बात करूं नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल, तो क्या यह संविधान में दिया गया है? तो इसके बारे में संविधान में कोई चर्चा नहीं की गई है। तो संविधान में जब चर्चा नहीं की गई है नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल का, तो इसका गठन किस आधार पर कर दिया कभी भाई संविधान में इसकी चीजें दिखे तो याद रखिएगा मंत्रिमंडल सचिवालय के प्रस्ताव द्वारा इसका गठन किया गया था। तो कह सकते हैं राष्ट्रीय विकास परिषद एक असंवैधानिक पोस्ट है, असंवैधानिक या संविधान के अनुरूप नहीं, जैसे भारत के प्रधानमंत्री होते हैं संविधान में दिया गया, लेकिन उप प्रधानमंत्री एक प्रकार का असंवैधानिक पोस्ट है। हमारे उप प्रधानमंत्री के बारे में यहाँ पर संविधान में कुछ भी नहीं दिया गया है, लेकिन होते हैं कभी कभी उप प्रधानमंत्री बना लिया जाता है, जैसे सरदार पटेल जी बने थे, है? तो एक प्रकार से एक असंवैधानिक पद है, संविधान में नहीं दिया गया है। ये किसके मंत्रिमंडल सचिवालय के प्रस्ताव द्वारा इसको इसका गठन किया गया था, ठीक है। तो राष्ट्रीय विकास परिषद नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल की बात करें, एक संवैधानिक पद है, संविधान में इसके बारे में चर्चा नहीं किया गया था। छह अगस्त उन्नीस सौ बावन को इसका गठन किया गया, क्लियर है। इसके अलावा का जो मैं बात करूं, इसका गठन उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन प्रथम पंचवर्षीय योजना चली थी, उसी के आधार पर किया गया था गठन। प्रथम पंचवर्षीय की योजना के आधार, पंचवर्षीय योजना है बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जामों के लिए, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे इकोनॉमिक्स में, तो बने रहिए, पढ़ते रहिए, मस्त रहिए, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, ठीक है। तो लिखो आगे, एक एक गैर संवैधानिक पद है, इसके बारे में लिखाएंगे कि गठित, मतलब मैं अगर जो बात करूं इसकी जरूरत क्यों पड़ी राष्ट्रीय विकास परिषद की, तो याद रखना योजना निर्माण में राज्यों का सहयोग प्राप्त करना। अब भाई यहाँ पे बीजेपी सरकार है, यहाँ पे सपा सरकार है, इसी इसी तो इनके बीच समन्वय कौन स्थापित करेगा? राष्ट्रीय विकास परिषद। जहां पे बीजेपी है वहां पे ज्यादा विकास हो जा रहा है, जहां पे बीजेपी नहीं है वहां पे कम विकास हो रहा है। बिहार महाराष्ट्र की तुलना कर लें, महाराष्ट्र ज्यादा डेवलप है, बि, बि, बिहार पिछड़ा जा रहा है। तो किस प्रकार से राज्यों का सहयोग प्राप्त करना, राष्ट्र के संसाधनों को गतिशील बनाना, देश के सभी भागों में संतुलित विकास करना, एक बराबर विकास करना, कोई पीछे ना रहे, यह राष्ट्रीय विकास परिषद नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल का लक्ष्य था, ठीक। तो राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को हुआ था। राष्ट्रीय विकास परिषद का अध्यक्ष प्रधानमंत्री होता है, इसमें भी अध्यक्ष जो होता है वही प्रधानमंत्री होता है, वह निति आयोग के सचिव ही इसके सचिव होते हैं। राष्ट्रीय विकास परिषद भी योजना आयोग की भांति गैर संवैधानिक निकाय है, यानी कि योजना आयोग और निति आयोग ये भी गैर संवैधानिक निकाय है, ये भी याद रखिएगा। तो निति आयोग भी संविधान में निति आयोग के बारे में कुछ नहीं दिया गया है, लेकिन ये गैर संवैधानिक पद है, ठीक है। सभी राज्यों के मुख्यमंत्री राष्ट्रीय विकास परिषद के सदस्य होते हैं, तो सदस्य होंगे तभी ना राज्य और केंद्र के बीच समन्वय स्थापित कर पाएगा, है? चलो हो गया, चलो क्लियर है, हो गया। चलिए आगे चलते हैं, हो गया, लिख लो इसको, लिख लो। राष्ट्रीय विकास परिषद नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल गठन हुआ था छह अगस्त उन्नीस सौ बावन को। ये गैर संवैधानिक पद है, संविधान में इसके बारे में चर्चा नहीं की गई है। राष्ट्रीय विकास परिषद का अध्यक्ष प्रधानमंत्री और निति आयोग के सचिव ही इसके सचिव होते हैं। राष्ट्रीय विकास परिषद भी योजना आयोग की भांति गैर संवैधानिक निकाय है। इसके अलावा बात करें सभी राज्यों के मुख्यमंत्री राष्ट्रीय विकास परिषद के सदस्य होते हैं, ठीक है। चलिए अब लिखेंगे वित्त आयोग के बारे में। वित्त आयोग की बात करें, वित्त आयोग, ठीक है, वित्त आयोग, ठीक है, वित्त आयोग के बारे में थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं। यहां से क्वेश्चन याद रखना, वर्तमान में वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है, ठीक है, तो ये आपके एन के सिंह है वित्त आयोग के, ठीक है। संविधान के अनुच्छेद 280 में वित्त आयोग के गठन का प्रावधान है, वह इसके गठन का अधिकार राष्ट्रपति को प्राप्त है, यानी कि वित्त आयोग का गठन कौन करता है, राष्ट्रपति करता है। अनुच्छेद 280 ये संवैधानिक पद है, क्योंकि भाई संविधान के 280 में वित्त आयोग के गठन का प्रावधान है, तो वित्त आयोग का गठन अनुच्छेद 280 के अनुसार किया जाता है, याद रखिएगा। कौन करता है इसका गठन, राष्ट्रपति करता है। वित्त आयोग में राष्ट्रपति द्वारा एक अध्यक्ष व चार अन्य सदस्यों की नियुक्ति की, यानी कि टोटल पांच सदस्य होते हैं, एक अध्यक्ष और चार अन्य सदस्यों की नियुक्ति की जाती है। वित्त आयोग की बात करें, इसमें वित्तीय प्रशासन में पारदर्शिता सुनिश्चित करना, जो भी वित्तीय फाइनेंशियल गतिविधि होती है, पैसे का लेन देन होता है, उसमें पारदर्शिता ट्रांसपेरेंसी सुनिश्चित करना, कहीं पे इधर उधर ना हो। अनुच्छेद दो सौ इक्यासी के अनुसार राष्ट्रपति वित्त आयोग के द्वारा की गई प्रत्येक सिफारिशों को संसद के दोनों सदनों के समक्ष रखता है, यानी कि वित्त आयोग जो सिफारिश करता है राष्ट्रपति अनुच्छेद दो सौ इक्यासी के अनुसार, वो राष्ट्रपति संसद के दोनों सदनों में रखता है। दोनों सदन की जब भी बात करो तो राज्यसभा और लोकसभा होता है। वित्त आयोग संघ व राज्य के बीच करों, करों की बात करें तो कर का मतलब होता है टैक्स, टैक्स की शुद्ध अगमों का वितरण और राज्यों के बीच अगमों का आवंटन करने का काम करता है, यानी कि किस राज्य से कितना टैक्स आ रहा है, जो भी टैक्स आ रहा है वो अलग अलग राज्यों को उसका अनुदान या फायदा मिल रहा है कि नहीं, ये देखने का काम वित्त आयोग करता है। वित्त आयोग की बात करें, भारत की संचित निधि में से राज्यों के राजस्व में सहायता अनुदान को शासित करने वाले सिद्धांतों के बारे में बताता है। क्लियर है? आइए अब मैं बात करूं, प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष केसी नियोगी थे, याद रखना, प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष केसी नियोगी, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जाता है। वर्तमान में पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष है एन के सिंह। ये दोनों क्वेश्चन याद जरूर रखना। क्वेश्चन वित्त आयोग से आएगा तो वित्त आयोग की नियुक्ति कौन करता है, राष्ट्रपति करता है। वित्त आयोग के बारे में संविधान के किस अनुच्छेद में दिया गया, दो सौ अस्सी में दिया गया है। वित्त आयोग में कितने सदस्य होते हैं, पांच, एक राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाता है, एक अध्यक्ष और एक चार अन्य। इसमें आएगा वित्त आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे, केसी नियोगी, और वित्त आयोग के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है, एन के सिंह। यही चार पांच क्वेश्चन यहां से बनना होगा तो बनेगा, ये चार पांच क्वेश्चन आप लिख लो। हो गया, चलो लिख लो जल्दी से, हो गया। स्क्रीनशॉट ले लेना, स्क्रीनशॉट ले लेना, थोड़ा सा टाइम कम है, मुझे निकलना था, इस चक्कर में मैं क्या ही करूं। चलो लोक सेवा आयोग के बारे में लिख लो। लोक सेवा आयोग, इधर थोड़ा सा क्लास बहुत ज्यादा डिस्टर्बेंस हो रहा है, मैं समझ सकता हूं आप लोगों की फीलिंग्स, आप लोग बोल नहीं रहे हो, इसका मैं फायदा उठा फायदा नहीं उठा रहा हूँ, सॉरी भाई, मैं क्या करूँ, मैं परेशान सा हो गया हूँ। खैर मुझे इधर आज की आज ही बस है, आज के बाद आऊँगा तो मुझे कहीं नहीं जाना एक हफ्ते तक। एक शादी और है उसमें जाना पड़ेगा, लेकिन वो सत्रह सत्रह तारीख को है, लेकिन इस बीच मुझे कहीं नहीं जाना, ना मैं कहीं जाऊंगा।
बहुत तेजी से ऐप पर भी क्लासेज आएंगी और बहुत तेजी से यहाँ पर जो क्लासेस चलेंगी चलेगी और भूगोल यहाँ पे शुरू हो जाएगा, ठीक है। हेडिंग डालो लोक सेवा आयोग, लिखना है यहाँ पे। लोक सेवा आयोग की बात करें, भारत में 1919 ईस्वी के भारत सरकार अधिनियम के अधीन सर्वप्रथम 1926 में लोक सेवा आयोग की स्थापना की गई। अगर जो मैं बात करूं आर्टिकल 315 की, तो 315 के अनुसार केंद्र और राज्य, केंद्र और राज्य में लोक सेवा आयोग का गठन का गठन किया जाएगा। केंद्र और राज्य, केंद्र में लोक सेवा आयोग यूपीएससी जिसको आप जानते हो, राज्य में राज्य लोक सेवा आयोग का गठन होगा, ठीक है, अनुच्छेद 315 के अनुसार। यहाँ पे अगर जो मैं बात करूं संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष व सदस्यों की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। क्वेश्चन ये इंपॉर्टेंट है कि यूपीएससी या संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष व सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? भारत के राष्ट्रपति करते हैं। इसके सदस्यों की संख्या राष्ट्रपति द्वारा निर्धारित की जाती है, वर्तमान में 10 है। राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष व सदस्यों की नियुक्ति राज्यपाल करते हैं और संघ लोक सेवा सदस्यों का कार्यकाल 6 वर्ष और पैंसठ वर्ष और राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों का कार्यकाल 6 वर्ष बासठ वर्ष। बिल्कुल उसी तरीके से है जैसे आपका हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट की तरह, ठीक है। तो यहाँ से क्वेश्चन बनेगा, इस अनुच्छेद के अंतर्गत राज्य में और केंद्र में लोक सेवा आयोग का गठन का प्रावधान आर्टिकल 315, और लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? भारत के राष्ट्रपति करते हैं। इसके अलावा लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष व सदस्यों की नियुक्ति, राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? राज्यपाल करते हैं। क्वेश्चन बन सकता है संघ लोक सेवा आयोग के सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है? तो पैंसठ वर्ष या छह वर्ष, जो भी पहले हो, और पैंसठ वर्ष आयु तक, ठीक है। राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों का कार्यकाल छह वर्ष या बासठ वर्ष की आयु तक, जो भी पहले हो जाए, ठीक है। तो I hope ये चीजें आपको ऐसे ही याद हो गए होंगी। आप कॉपी पे लिखोगे, आपको लिखना बस कोटा पूरा करना है बस, या तो ऐसे ही हो गई होगी मेरे बोलने से, मैं यही आशा करता हूं, ठीक है। चलिए आइए आगे चलते हैं। हो गया, लिख लीजिए। चलो आगे चले। निर्वाचन आयोग के बारे में भी लिख सकते हो। निर्वाचन आयोग से रिलेटेड क्या क्या इंपॉर्टेंट है, हेडिंग डालो निर्वाचन आयोग। संविधान के भाग 15 अनुच्छेद दो तीन सौ चौबीस से तीन सौ उनतीस में निर्वाचन संबंधी प्रावधान या उपबंध, पहला लाइन ये लिख लेना, ठीक है। भारत में निर्वाचन आयोग की स्थापना 25 जनवरी 1950 को हुई थी। यह एक अस्थायी संवैधानिक निकाय है, संवैधानिक निकाय है, ठीक है।
निर्वाचन आयोग के गठन मुख्य निर्वाचन आयुक्त एवं अन्य निर्वाचन आयुक्तों से किया जाता है, जिसकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। निर्वाचन आयोग का गठन मुख्य निर्वाचन आयुक्त एवं अन्य निर्वाचन आयुक्तों से किया जाता है, यानी कि निर्वाचन आयोग का गठन कौन होता है, यानी कि अगर जो निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति हो जाएगी और अन्य निर्वाचन आयुक्त हो जाएंगे तो वो मिलके निर्वाचन आयोग कहलाते हैं, ठीक है। तो इनकी नियुक्ति कौन करता है, राष्ट्रपति करता है। यानी कि क्वेश्चन बनेगा निर्वाचन आयोग का गठन या निर्वाचन आयोग के बारे में संविधान के किस भाग में दिया गया, भाग पंद्रह। अनुच्छेद कौन सा है, तीन सौ चौबीस से तीन सौ उनतीस, ठीक है। भारत निर्वाचन भारत में निर्वाचन आयोग की स्थापना कब हुई थी, पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को हुई थी भारत निर्वाचन आयोग की स्थापना, ठीक है। और यह एक संवैधानिक निकाय है। निर्वाचन आयोग का गठन आ, की बात करें, निर्वाचन आयोग के सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है या मुख्य निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है, राष्ट्रपति करते हैं। इसके बात करें, इसमें दो चीजें हो गई, मैंने बोला एक मुख्य निर्वाचन आयुक्त होगा, एक अन्य होंगे, ठीक है। इनको जब मिला देंगे तो हमारा क्या बन जाता है, निर्वाचन आयोग बन जाता है, ठीक है। इनकी नियुक्ति दोनों की कौन करता है, राष्ट्रपति करते हैं। इनका कार्यकाल भी होगा, तो मुख्य जो आयुक्त होते हैं, चुनाव आयुक्त होते हैं, इनका कार्यकाल छह वर्ष और पैंसठ वर्ष की आयु तक, और अन्य जो चुनाव आयुक्त होते हैं इनका कार्यकाल छह वर्ष या बासठ वर्ष आयु तक, जो भी पहले हो ये होता है, ठीक है। इसको लिख लो, जो भी पहले हो ये होता है। वेतन लिख लो, मुख्य चुनाव आयुक्त का वेतन ढाई लाख रुपए और अन्य का दो लाख पच्चीस हजार रुपये महीना होता है, ये वेतन होता है, ठीक है। आइए हम बात करें ईवीएम के बारे में। ईवीएम का पूरा नाम इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन होता है। इसका प्रथम बार प्रयोग उन्नीस सौ बयासी केरल में किया गया था, ये भी लिख सकते हो, इंपॉर्टेंट है। स्वतंत्र भारत के प्रथम आम चुनाव कब कराया गया, मोस्ट इंपॉर्टेंट को उन्नीस सौ बावन में। भारत के प्रथम मुख्य चुनाव आयुक्त सुकुमार सेन थे। भारत के विभिन्न राजनीतिक दलों को राष्ट्रीय और क्षेत्रीय दलों का दर्जा देने का अधिकार किसको, चुनाव दल, यानी कि कौन से दल राष्ट्रीय दल है, कौन से दल क्षेत्रीय दल है, इनका दर्जा देने का काम किसका है, चुनाव आयोग का है, ठीक है। ये लिख लो जल्दी से, जल्दी से लिख लो, जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते थे इसको मैं लेकर आया हूं, ठीक है। ये सारे क्वेश्चन ऐसे ही डायरेक्ट आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं और मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है, याद होनी चाहिए, ये याद होनी चाहिए। ईवीएम का प्रथम बार प्रयोग उन्नीस सौ बयासी में केरल में किया गया था। स्वतंत्र भारत में प्रथम आम चुनाव कब कराया गया, उन्नीस सौ बावन में। भारत में प्रथम मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थे, सुकुमार सेन। भारत में विभिन्न राजनीतिक दलों को राष्ट्रीय और क्षेत्रीय दल का दर्जा देने का अधिकार किसको प्राप्त है, चुनाव आयोग को प्राप्त है, इलेक्शन कमीशन को। हो गया, स्क्रीनशॉट ले लो आप लोग, स्क्रीनशॉट ले लो, मैं आगे चलूं। चलिए आगे बात करते हैं। क्वेश्चन है आपका, प्रत्यक्ष निर्वाचन किसे कहते हैं। प्रत्यक्ष का मतलब याद रखना, जब डायरेक्ट जनता वोट देती है ना, डायरेक्ट जब जनता वोट देती है तो इसको प्रत्यक्ष निर्वाचन बोलते हैं, जनता द्वारा प्रतिनिधि द्वारा चुनना, ठीक है। भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में निर्वाचन आयोग का प्रावधान है, मोस्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल 324। भारत में मतदान की आयु 21 से घटाकर कब किया गया, उन्नीस सौ नवासी में किया गया था, मोस्ट इंपॉर्टेंट। इसको मैं संविधान संशोधन जब पढ़ाऊंगा तो उसमें भी मैं कराऊंगा। परिसीमन आयोग का अध्यक्ष कौन होता है, मुख्य चुनाव आयुक्त। भारत में मतदान की आयु क्या है, अट्ठारह वर्ष न्यूनतम। भारत में निर्वाचन पद्धति किस देश के संविधान से लेकर, ब्रिटेन से। ये सारे भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप याद कर लेना, ठीक है।
वर्तमान में मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? राजीव कुमार, ये भी लिख सकते हो। भारत के वर्तमान में मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? राजीव कुमार, ये भी लिख सकते हो। अभी सीईसी की बात करें, राजीव कुमार बने थे, वर्तमान में है, लेकिन सुशील चंद्रा बनने वाले हैं, ठीक है, सुशील चंद्रा बनने वाले हैं, ठीक है। Election commission of India, Bharat के चुनाव आयोग के अध्यक्ष नया प्रमुख सुशील चंद्रा बनने वाले हैं। चलिए देखिए, मैं इसको नहीं लिखवाता हूँ, ठीक है। तो जब भी आप पढ़िएगा इस क्लास को, जब भी देखिएगा तो आप गूगल कर लीजिएगा करंट अफेयर से, उस टाइम वर्तमान में कौन है, वर्तमान में कौन है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। ये हो गया। खैर ये आप इंपॉर्टेंट नहीं है इतना, राष्ट्रीय दल का दर्जा हासिल करने के लिए क्या शर्तें होनी चाहिए, इसको आप पढ़ना होगा, पीडीएफ से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। आइए परिसीमन आयोग के बारे में ये याद रखिएगा कि जो मुख्य चुनाव आयोग का अध्यक्ष होता है वही परिसीमन आयोग का अध्यक्ष होता है। संविधान के बारे में इस कोई जानकारी स्पष्ट नहीं है, और ठीक है, और बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा अनुच्छेद बयासी में संशोधन का परिसीमन पर वर्ष 2000 के लिए प्रतिबंध या रोक लगा दिया गया था। खैर ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। ये देखो राजभाषा के बारे में बात करें, ऑफिशियल लैंग्वेज, ऑफिशियल लैंग्वेज, राजभाषा का शाब्दिक अर्थ है राजकीय भाषा, राजकाज की भाषा। इसको मैंने हिंदी में पढ़ाया है आपको, हिंदी में पढ़ाया है, ठीक है। राजभाषा की बात करें, ये बचा हुआ है आपका आठवीं अनुसूची, ये बचा हुआ है आपका आपात उपबंध, ये बचा हुआ है, और ये सारी चीजें हैं, और भारत के राष्ट्रीय चिन्ह प्रतीक, ठीक है। तो दो क्लास और मैं लूंगा, उसके बाद पंचायती राज इंपॉर्टेंट है, इसके लिए मैं एक क्लास अलग से लूंगा। महत्वपूर्ण शब्दावली, दो क्लास और संविधान संशोधन, यानी कि दो क्लास और है, उसके बाद आपका संविधान संशोधन हम करा देंगे, ठीक है। ये पंचायती राज पूरा अलग से एक क्लास में होगा, पूरा एक क्लास में अलग से होगा पंचायती राज, ठीक है। चलिए बाकी चलिए आज इतना ही रहने देते हैं, ठीक है। इसको लिख लेना, नोट्स कर लेना, ठीक है। चलिए मिलते हैं इस क्लास में, बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।